चीन में कोरोना की नई लहर की खबर के बीच देश में कोरोना की दैनिक पॉजिटिविटी दर आधा फीसदी से भी कम रहने का राहतकारी समाचार मिला है। बीते 24 घंटे में भारत में दो हज़ार पाँच सौ सड़सठ नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले, जबकि चीन में इससे दो गुना मिले। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार मंगलवार को जारी बीते 24 घंटे में देश में ढाई हजार से कुछ ज्यादा केस मिले। सक्रिय मामलों की जो संख्या है अब तैंतीस हजार नौ सौ सत्रह हो गई। ये कुल केस की शून्य दशमलव शून्य आठ फीसदी है। दैनिक पॉजिटिविटी दर अब शून्य दशमलव सैंतीस फीसदी रह गई, जबकि साप्ताहिक पॉजिटिविटी दर शून्य दशमलव छियालीस प्रतिशत है। बीते 24 घंटे के दौरान ही 4,722 लोग स्वस्थ हुए। सत्तानवे मौतों के साथ कुल मौतों का आंकड़ा बढ़कर पाँच लाख पंद्रह हजार नौ सौ चौहत्तर पर पहुंच गया। वहीं आपको बता दें कि इस बीच देश में अब तक 180 करोड़ से ज्यादा वैक्सीन की खुराक दी जा चुकी है। केंद्र सरकार राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को अब तक एक सौ बयासी करोड़ से अधिक वैक्सीन खुराक प्रदान की जा चुकी है। इनमें से 17 करोड़ से ज्यादा खुराकें राज्यों के पास बची हुई हैं। वहीं आप बात करेंगे हम जनपद सहारनपुर की। फिलहाल आपको बता दें कि जनपद सहारनपुर में कोरोना की रफ्तार धीमी होती नजर आ रही है। सहारनपुर में ना ही बीते 24 घंटे के दौरान कल एक भी पॉजिटिव मिला था, वहीं आज भी सहारनपुर में एक भी पॉजिटिव नहीं मिला, जिसके बाद सक्रिय मामले एक बार फिर से घटकर 11 पर पहुंच गए, यानी कि आज दो मरीजों को कोरोना से राहत मिली। पूरी तरह से स्वस्थ होकर दो मरीज अपने घर वापस लौटे। इसीलिए आप सभी लोगों को City Web की ओर से अपील करते हुए हम कह रहे हैं कि लगातार कोरोना के जैसे केसेस कम हो रहे हैं, इसमें आप सभी लोगों का सहयोग है। इसीलिए लगातार आप सभी लोग कोरोना से बचाव हेतु वैक्सीनेशन के साथ-साथ सार्वजनिक दूरी और मास्क का प्रयोग अवश्य करें। अभी के लिए इतना ही, एक बार फिर हाजिर होंगे LATEST UPDATE के साथ।